एक फोटो डाली है मैंने फेसबुक पे, एक फोटो। मेरे पापा ने मेरा दिमाग खराब कर दिया, डिलीट करो, डिलीट करो, डिलीट करो। पता नहीं पेरेंट्स को क्या हो जाता है, बच्चा एक फोटो भी डाल देना इनको पसंद नहीं है, और अभी डिलीट करके छोड़ी है यार मैंने। पता नहीं क्यों पेरेंट्स जेलस हैं कि उनके बच्चे फेसबुक पे फोटोग्राफ ना डालें, Instagram पे फोटो ना डाल दें। मेरी तो मम्मा ना मेरे को मेरे को ऐसा लगता है ना, मेरे को ऐसे ऑक्यूपाई करना चाहती है कि मेरा बच्चा मेरे हिसाब से चलेगा। हद है यार, मेरा फेसबुक अकाउंट है, मैं जो मर्जी डालूं, मेरी Instagram सेल्फीज हैं, मम्मी पापा को पता नहीं क्या लेना देना होता है। मेरे तो हस्बैंड ही ऐसे हैं, मुझे ना पोस्ट ही नहीं करने देते ये सब। पता नहीं क्या ही प्रॉब्लम है। हम बड़े हो गए यार, समझ सकते हैं हमें क्या डालना है और क्या नहीं डालना है, इनके भाषण की मुझे जरूरत नहीं है। क्या आपको भी ऐसा लगता है कि मेरा फेसबुक अकाउंट पे मैं जो मर्जी डालूं? क्या आपके भी बच्चे जब आप उन्हें मना करते हैं कि ये चीज़ फेसबुक अकाउंट पे मत डालिए, यहाँ पोस्ट मत कीजिए, आपकी सुनते नहीं हैं, आपसे लड़ते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। नमस्कार, मैं हूँ Dr. Neha Mehta, मैं एक Consultant Psychologist हूँ और मेरा क्लिनिक Hisar Haryana में है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन सी चीज़ें social media पे नहीं डालनी है। ऐसा क्या है जो social media platforms पे आपने नहीं करना है। मोर ओवर ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको social media से नेगेटिव कर सकती हैं, आपकी छवि को नेगेटिव बना सकती हैं और आपके पेरेंट्स, आपकी रिस्पेक्ट सबको धूमिल कर सकती हैं। मैं मानती हूँ कि आपकी इंटेंशन सही हो सकती है, बट हमारे थोड़े से एक्शंस चीज़ों को नेगेटिव ले जाते हैं। तो अगर आप एक पेरेंट हैं, आप बच्चे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं, आप प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। तो चलिए, मैं आपको बता रही थी कि social media platforms पे आपको क्या नहीं शेयर करना है। मैं जानती हूँ आजकल social media हमारी लाइफ बन गया है, हमारा अधिकतर से ज़्यादा समय हम social media platforms पे डालते हैं और यंगस्टर्स के लिए तो ये बहुत बड़ा, एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहां आप लोगों से कनेक्ट होते हैं, अपनी लाइफ शेयर करते हैं, फ्रेंड्स बनाते हैं, मस्ती मजाक सारी चीज़ें। अब तो इस पे गेम्स भी आ गई हैं जो हमें शायद हमारा फ्यूचर बताती हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैलेंजेस भी चल रहे हैं, couple challenge, single challenge, baby challenge, बहुत सारे और चैलेंजेस चल रहे हैं जो हमें कहीं ना कहीं उलझा के हमें कनेक्ट करके रखते हैं और इससे पॉजिटिविटी भी आती है। लेकिन जैसे हर चीज़ की अति नुकसान करती है, हर चीज़ में कुछ अच्छा और कुछ बुरा है, इसलिए क्या नहीं पोस्ट करना है वो भी आपको जानना अत्यंत आवश्यक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहली चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी, पहली चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये, आपका होम एड्रेस और फ़ोन नंबर।
बहुत से लोगों को मैंने बहुत से ग्रुप्स में अपना पर्सनल नंबर शेयर करते हुए देखा है। जब तक आप श्योर नहीं हैं उस ग्रुप की प्राइवेसी के बारे में, जब तक आप श्योर नहीं हैं कि आप कहाँ पे अपना नंबर शेयर कर रहे हैं, जब तक आपको ये नहीं पता है कि मेरी शायद फ़ोटो के पीछे मेरे घर का एड्रेस आ रहा है, मेरी फ़ोटो के पीछे मेरा फ़ोन नंबर आ रहा है, वैस तरह की फोटोग्राफ्स आपने बिल्कुल भी शेयर नहीं करनी है। देखिए, बहुत ज़रूरी है ये जानना कि वो आपका एक पर्दे की ज़िंदगी है। उस ज़िंदगी को में अगर आप अपनी बहुत हद से ज़्यादा पर्सनल इन्फॉर्मेशंस देने लगेंगे तो आप खुद नेगेटिविटी का शिकार होंगे। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप पागल हो जाएंगे और मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आपका कोई नुकसान हो जाएगा, लेकिन आप मेंटली बहुत तरह की नेगेटिविटी इस प्लेटफॉर्म से ले सकते हैं जो आपकी हंसती खेलती ज़िंदगी को बहुत बड़ा तनावजनक बना सकता है। What not to post tip number two, don't post your financial status. हम सबको बहुत अच्छा लगता है अपनी महंगी गाड़ी दिखाना, अपने अच्छे कपड़े दिखाना, हम यहाँ घूमने गए दिखाना, आ, मैंने ये लिया ये दिखाना, ये करना ये दिखाना, गलत नहीं है, लेकिन अगर ये अत्यधिक हो रहा है तो डेफिनेटली हमें इस पर रोक लगाने की ज़रूरत है। हो सकता है आप मुझे बोलें कि मैंने नई गाड़ी ली, मुझे अच्छा लग रहा है, मैंने पोस्ट कर दिया, शायद गलत नहीं है, लेकिन जब आप उसे पोस्ट करेंगे तो बहुत से लोग आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलेंगे। उनमें से किस किसने आपको पॉजिटिव एनर्जी दी, किसने आपको नेगेटिव वाइब्स दी, आपको नहीं पता है। शायद पोस्ट करने के बाद बहुत से लोग आपसे दोस्ती करना चाहेंगे, लेकिन क्या उस दोस्ती के पीछे उनकी नीयत साफ है? शायद उनकी नीयत सिर्फ आपका Financial status है। तो आप जिंदगी में कभी भी उस तरह के दोस्त के साथ लंबी जंग नहीं लड़ सकते। तो ज़रूरी है कि अपने Financial status को दूर रखें। अगर मैंने गाड़ी लेने के बाद उसे पोस्ट नहीं किया तो इसका ये मतलब है कि मैंने गाड़ी नहीं ली। अपने आप को कोशिश करें नई नई अपने Financial status को दिखाने से दूर रखें, अति गलत है। What not to post number three, false statements and opinions. बहुत बार हमें किसी को लेके गुस्सा आ रहा होता है कि मेरे बॉस ने ऐसा क्यों बोला, मेरे दोस्त ने ऐसा क्यों बोला, उसकी मजाल कैसे हुई, उसने मुझे ऐसे बोला, मैं इसको छोड़ूंगी नहीं और मैं इसको social media पे पोस्ट करूंगी। बिल्कुल नहीं। अगर आप किसी की पर्सनालिटी को लेके श्योर नहीं है, किसी के काम को लेके श्योर नहीं है, तो उसको social media platforms पे उछालने से आपको कुछ नहीं मिलने वाला है।
बहुत से लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं और एक पर्टिकुलर हॉस्पिटैलिटी एजेंट का, किसी एक ने आपके साथ शायद टाइम से आपको खाना नहीं दिया है या थोड़ा सा लेट हो गया है या फिर ठीक से बात नहीं की, आपका रूम साफ नहीं था, शायद दो मिनट में थोड़ा सा कुछ है और आपने धड़ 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 उसको social media पे रेट कर दिया, उसे कर दिया। आप ये सोचिए कि आपके एक नेगेटिव कमेंट से जो वो काम कर रहा है उसको कितना नेगेटिव लाइफ में आएगा। हो सकता है आपके एक नेगेटिव कमेंट के कारण वो तनाव में चला जाए, वो स्ट्रेस में आ जाए। कितनी नेगेटिविटीज आप ले रहे हैं और दे रहे हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा नेगेटिव है आप ज़रूर कमेंट कीजिए, बट अगर कोशिश करें किसी के लिए कुछ अच्छा लिख पाएँ, किसी के लिए ऑफेंसिव मत लिखिए। social media प्लेटफॉर्म सिर्फ मेरे और आप तक नहीं है, दस लोग, सौ लोग, पचास लोग उसे पढ़ते हैं। और अगर आपका एक नेगेटिव कमेंट अपने दोस्त के लिए लिखा हुआ कि उसने मेरे लिए साथ ऐसा किया ऐसा किया, अगर आपके दोस्त को नीचा दिखा रहा है तो आपको भी नीचा ही दिखा रहा है कि आप अपनी दोस्ती में सामंजस्य नहीं बिठा पाए हैं, आप उसमें अच्छा नहीं कर पाए हैं। तो प्लीज इसे ना करें। Tip number four, anything explicit, जो भी आपको लगता है इलीगल है, ड्रग्स से रिलेटेड है, सेक्सुअल पॉर्न से रिलेटेड है, उन चीज़ों को प्लीज़ social media पे मत पोस्ट करिए। हो सकता है आपको लगता है कि क्या हुआ अगर पोस्ट हुआ तो, जो उसे पसंद करते हैं वो देखेंगे, लेकिन बहुत सारे social media platforms पर बच्चे हैं, यंगस्टर्स हैं, इस तरह की एक्टिविटीज़ ना पोस्ट की जाएं, क्योंकि लिमिट नहीं है इन चीज़ों में। जितना हम अपने अपनी इमेज के लिए कंसर्न है, social media भी आपको एक इमेज देती है और वो जितनी हमारी पर्सनल लाइफ से दूर हो उतनी अच्छी बात है। Tip number five, do not post क्या आप कहाँ हैं इस वक्त। Don't post your precise location, मतलब आप इस समय कहाँ हैं। हो सकता है मैं अभी यहाँ से गोवा जा रही हूँ, तो लोग अभी पहुंचे नहीं होते उससे पहले पोस्ट करते हैं ट्रैवलिंग टू गोवा, दो दिन घूम के आए, अभी उस होटल पे हैं तो वहां की लोकेशन डाल देंगे, I am at this resort, I am enjoying at this resort. कभी भी अपनी प्रिसाइज लोकेशन मत डालिए। आप वहां से घूमाएं, आप इंजॉय कराइए, आप वापस आए, आप फोटोज डाल दीजिए, आपका मन है डाल दीजिए। बहुत ज्यादा नहीं, एक लिमिट रखें पोस्ट करने का। हाथों हाथ अपनी लोकेशन में अब यहाँ खड़ा हूँ, मैं यहाँ जा रहा हूँ, मत डालिए। आपको नहीं पता है कि कौन सी लोग आपको किस तरह से ट्रैप करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, पहले एक टाइम होता था कि आप जिन्हें जानते हैं आप उन्हें कनेक्ट करते हैं, अब जिन्हें हम नहीं भी जानते हैं लोग उन्हें भी कनेक्ट कर लेते हैं, out of status, out of resemblance, specially बच्चे, शायद उसका कॉमन फ्रेंड से कॉमन फ्रेंड और बच्चे फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेते हैं।
कभी भी अपने बच्चों को, और बच्चे भी समझिए कि अगर पेरेंट्स कह रहे हैं तो हमें इस चीज़ को समझना है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कहते हैं हमेशा स्टेप लेने से पहले बताना नहीं होता है। अगर आप कहीं जा रहे हैं उससे पहले बताना या उस समय बताने से बेहतर करा जाइए, जीत लीजिए, फिर आके पोस्ट कीजिए ना, मैं जीत आया, मुझे ये गेम मिली, बिल्कुल। और तब आपकी खुशी में खुश होना आपके आसपास वाले लोगों के लिए जायज़ भी है। फ्रेंड्स ऊटपटांग के एक्सेप्ट करने से बेहतर है जिन्हें आप जानते हैं, ट्रस्टवर्दी हैं, उन्हें करिए। ओपन इनवाइट्स नहीं भेजें। कई मैंने लोगों को देखा अपना ग्रुप स्टार्ट करते हैं, रीसेलिंग का ग्रुप स्टार्ट करते हैं और ओपन इनवाइट फेसबुक पे डाल देते हैं, Instagram पे डाल देंगे, मेरे इस Instagram पे, मेरे इस फेसबुक पेज पे आप कनेक्ट हो जाइए, मेरे व्हाट्सएप पे आप कनेक्ट हो जाइए। आपको नहीं पता है, आप जाने ना जाने कितने लफड़े, कितनी नेगेटिविटी आप ले रहे हैं और आप नेसेसरीली तनाव में ज़रूर जाएंगे। क्यों फेसबुक पे प्राइवेसी का ऑप्शन है, क्यों व्हाट्सएप पे प्राइवेसी का ऑप्शन है, क्यों Instagram पे प्राइवेसी या ब्लॉक्ड का ऑप्शन है? इसलिए क्योंकि उसमें कुछ गलत भी है। ये मत सोचिए कि ये मेरे साथ नहीं होगा, मेरी फेक प्रोफाइल्स नहीं बन सकती हैं या मेरे साथ तो ऐसा कभी होगा ही नहीं है। ऐसा नहीं है। मैं, तुम, हम सब जर्नल इंसान हैं, जर्नल लोग हैं जिनके साथ ऐसा हुआ है। तो prevention is always better than cure. What not to post on social media is very much important. उसके साथ एक चीज जरूर अंत करने से पहले बोलूंगी, नेगेटिविटी वहां से भी घर लेने की कोशिश मत करें। कोई और पोस्ट कर रहा है, आप उसकी नेगेटिविटी ले रहे हैं, देखो मम्मी उसके पास है मुझे भी चाहिए, इस तरह की चीजों से भी दूर रहें। इंजॉय करें, इंजॉयमेंट है, खुश हो जाएं लोगों को देखकर, जेलसी से बचें और खुद को भी बहुत ज्यादा किताब की तरह social media platforms पर ना खोलें, ज़रूरी है। आशा करती हूँ कि वीडियो आपको मदद करेगी। प्लीज़ आपको, आप इन्हें अपने बच्चों को, अपने सिबलिंग्स को, वो लोग जो बहुत ज़्यादा पोस्ट करते हैं उन्हें ज़रूर दिखाएं, ताकि हम एक साफ सुथरी छवि अपनी भी बना पाएं और जो ये जो दुनिया भर के काम चल रहे हैं लोगों की प्रोफाइल्स को यूज़ करना, वेस्ट करना, उससे हम बच सकें। और मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। मैं Dr Neha Mehta आपसे जुड़ती रहूंगी और बहुत सारी वीडियोस लेकर मानसिक तनाव से दूर रखने की आपको कोशिश करूंगी।